हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel Bihar GK tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग फरवरी माह के सभी current affairs को इस वीडियो में देखेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel Bihar GK tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, world game athlete of the year पुरस्कार 2021 किसने जीता है? किसने जीता है? तो इसका उत्तर है पी आर श्रीजेश ने। अब अगला प्रश्न है, रक्षा खुफिया एजेंसी का नया प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? किसे नियुक्त किया गया? तो इसका उत्तर है जी ए वी रेड्डी को। जी ए वी रेड्डी को रक्षा खुफिया एजेंसी का नया प्रमुख नियुक्त किया गया है। अब अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने एपी सेवा पोर्टल 3.0 लॉन्च किया है? तो किस राज्य सरकार ने? तो इसका उत्तर है आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने। अगला प्रश्न है, क्लाइमेट एक्शन प्लान प्राप्त करने वाला शहर कौन बना है? तो कौन सा शहर बना है? तो इसका उत्तर है नासिक। नासिक जो है क्लाइमेट एक्शन प्लान प्राप्त करने वाला शहर बन गया है। अगला प्रश्न है, 2 फरवरी 2022 को किस विषय के साथ विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया गया? तो किस विषय के साथ मनाया गया? तो इसका उत्तर है wetlands action for people and nature. क्या है? फिर से दोहरा लेते हैं, wetlands action for people and nature. अगला प्रश्न है, विश्व में इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश बन गया है। कौन बन गया है इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश? तो इसका उत्तर है चीन। चीन जो है विश्व में इस्पात का सबसे बड़ा उत्पादक देश बन गया है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क कहाँ बनेगा? तो यह जो है जबलपुर में बनेगा। याद रखेंगे, भारत का जो पहला जियोलॉजिकल पार्क है वह एमपी के जबलपुर में बनेगा। अगला प्रश्न है, किस देश ने सबसे शक्तिशाली हाशोंग 12 बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया है? तो किस देश ने किया है? तो इसका उत्तर है उत्तर कोरिया ने। उत्तर कोरिया ने हासोंग 12 बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया है। अगला प्रश्न है, किस राज्य के श्रीकाकुलम में गांधी मंदिरम स्मृति वन का निर्माण किया गया? तो यह किस राज्य में किया गया? तो यह जो है आंध्र प्रदेश राज्य में किया गया है।
अगला प्रश्न है, अमेरिका ने किस देश को अपने प्रमुख गैर नाटो सहयोगी के रूप में घोषित किया है? तो किस देश को किया है? तो कतर को। अमेरिका ने कतर को अपने प्रमुख गैर नाटो सहयोगी के रूप में घोषित किया है। अगला प्रश्न है, तोरग्या महोत्सव कहाँ मनाया गया तीन फरवरी को? तो तोरग्या महोत्सव जो है वह अरुणाचल प्रदेश में मनाया गया। कब मनाया गया? तीन फरवरी को। अगला प्रश्न है, देश की पहली बुलेट ट्रेन का पहला स्टेशन कहाँ बनेगा? तो यह बनेगा सूरत में। देश का पहला बुलेट ट्रेन का पहला स्टेशन जो है वह गुजरात के सूरत में बनेगा। अगला प्रश्न है, किस राज्य के खिजाड़िया पक्षी अभ्यारण्य को रामसर स्थल के रूप में सूचीबद्ध किया गया है? तो यह खिजाड़िया पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो यह जो है गुजरात राज्य में है और इसे ही रामसर स्थल के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। अगला प्रश्न है, कौन सी क्रिकेट टीम एक हजारवां वनडे मैच खेलने वाली दुनिया की पहली टीम बन गई है? तो कौन सी टीम? तो अपना इंडिया की टीम अर्थात इंडियन टीम। अब अगला प्रश्न है, N I E L I T के महानिदेशक कौन बने हैं? तो इसके निदेशक बने हैं डॉक्टर मदन मोहन त्रिपाठी। नाइलिट के महानिदेशक डॉक्टर मदन मोहन त्रिपाठी बनाए गए हैं। अगला प्रश्न है, किसे लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड्स के लिए नामित किया गया? किसे नामित किया गया? तो नीरज चोपड़ा को। नीरज चोपड़ा को लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट अवार्ड के लिए नामित किया गया है। अगला प्रश्न है, किस राज्य ने शासन में सुधार के लिए प्रोजेक्ट सद्भावना शुरू किया है? प्रोजेक्ट सद्भावना किस राज्य ने शुरू किया? तो इसका उत्तर है असम राज्य ने। असम राज्य ने शासन में सुधार के लिए प्रोजेक्ट सद्भावना शुरू किया है। अब अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे मूल्यवान बीमा ब्रांड कौन बना है? तो विश्व का सबसे मूल्यवान बीमा ब्रांड पिंग इन इंश्योरेंस बना है। कौन बना है? Ping in insurance.
अगला प्रश्न है, दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली फ्लाइंग बोट कहाँ लॉन्च की जाएगी? तो यह जो है यूएई में लॉन्च की जाएगी। कहाँ लॉन्च की जाएगी? यूएई में। अगला प्रश्न है, जस्टिस उमर बंदियाल, फिर से जस्टिस उमर बंदियाल किस देश के नए चीफ जस्टिस बने हैं? तो यह जो है पाकिस्तान के नए चीफ जस्टिस बने हैं। अगला प्रश्न है, चार फरवरी को कौन सा दिवस मनाया गया? तो चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया गया। कौन सा दिवस? विश्व कैंसर दिवस। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने ओपन एयर क्लासरूम परम शिक्षालय शुरू करने की घोषणा की है? तो ऐसा जो है पश्चिम बंगाल राज्य सरकार ने किया है। किस राज्य सरकार ने? पश्चिम बंगाल राज्य सरकार ने। अगला प्रश्न है, गणतंत्र दिवस परेड 2022 में सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी के रूप में किसका चयन किया गया? तो इसका उत्तर है उत्तर प्रदेश का। किसका? उत्तर प्रदेश का गणतंत्र दिवस परेड 2022 में सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी के रूप में चयन किया गया है। अगला प्रश्न है, यूजीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? कौन बने हैं? तो इसका उत्तर है एम जगदीश। एम जगदीश जो है यूजीसी के नए अध्यक्ष बने हैं। अगला प्रश्न है, आत्मनिर्भर भारत डिजाइन केंद्र के विकास के लिए संस्कृति मंत्रालय ने किस बैंक के साथ समझौता किया है? किस बैंक के साथ? तो इसका उत्तर है एसबीआई बैंक के साथ। आत्मनिर्भर भारत डिजाइन केंद्र के विकास के लिए संस्कृति मंत्रालय ने एसबीआई बैंक के साथ समझौता किया है। अगला प्रश्न है, किस देश ने नव वर्ष ईयर ऑफ टाइगर में प्रवेश किया है? तो किस देश ने किया है? तो इसका उत्तर है चीन ने। अगला प्रश्न है, ICC spirit of cricket award 2021 किसने जीता है? किसने जीता है? तो इसका उत्तर है डेरिल मिशेल ने। डेरिल मिशेल ने ICC spirit of cricket award 2021 जीता है। अगला प्रश्न है, किस देश ने 2021 में भारत के व्यापार भागीदार के रूप में शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो किस देश ने हासिल किया है? अमेरिका ने। अमेरिका ने भारत के व्यापार भागीदार के रूप में शीर्ष स्थान हासिल किया है। अगला प्रश्न है, किस राज्य में राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना शुरू की गई है? तो यह जो है छत्तीसगढ़ राज्य में किया गया है। किस राज्य में? छत्तीसगढ़ राज्य में। अगला प्रश्न है कि इनकी सौवीं जयंती मनाई गई? तो इसका उत्तर है पंडित भीमसेन जोशी की। पाँच फरवरी को पंडित भीमसेन जोशी की सौवीं जयंती मनाई गई है। अगला प्रश्न है, किस देश ने शीतकालीन ओलंपिक के उद्घाटन और समापन समारोह के राजनयिक बहिष्कार की घोषणा की है? तो किस देश ने? तो इसका उत्तर है भारत ने। भारत ने शीतकालीन ओलंपिक के उद्घाटन और समापन समारोह के राजनयिक बहिष्कार की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, इंडिगो के नए प्रबंध निर्देशक कौन बने हैं? तो इसका उत्तर है राहुल भाटिया। राहुल भाटिया जो है इंडिगो के नए प्रबंध निर्देशक बने हैं। अगला प्रश्न है, किस बैंक को भारतीय उद्योग परिसंघ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? किस बैंक को सम्मानित किया गया? तो इसका उत्तर है कर्नाटक बैंक को। अगला प्रश्न है, जनवरी 2022 में सबसे कम बेरोजगारी दर कहाँ दर्ज की गई है? किस राज्य में दर्ज की गई? तो इसका उत्तर है तेलंगाना में। तेलंगाना राज्य में सबसे कम बेरोजगारी दर जनवरी 2022 में दर्ज की गई है। अगला प्रश्न है, अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 का खिताब किसने जीता है? किसने जीता है? तो भारत ने। भारत ने अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 का खिताब जीता है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस व्यक्ति को कला क्षेत्र में पद्मश्री से सम्मानित किया गया? किसे किया गया? तो इसका उत्तर है दुर्गा बाई व्याम को। किसे? दुर्गा बाई व्याम को मध्य प्रदेश के कला क्षेत्र में पद्मश्री से सम्मानित किया गया। अगला प्रश्न है, शीतकालीन ओलंपिक 2022 का पहला गोल्ड किस खिलाड़ी ने अपने नाम किया? तो इसका उत्तर है थेरेसी जोहांग। थेरेसी जोहांग ने शीतकालीन ओलंपिक 2022 का पहला गोल्ड अपने नाम किया है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर परम प्रवेगा किस राष्ट्रीय संस्थान में स्थापित किया गया? तो यह जो है आईआईएससी बंगलुरु में स्थापित किया गया है। अब अगला प्रश्न है, हिमालय से तीन गुना बड़े पहाड़ को वैज्ञानिकों ने क्या नाम दिया है? तो इसका उत्तर है सुपर माउंटेन। सुपर माउंटेन जो है हिमालय से तीन गुना बड़ा है। अगला प्रश्न है, भारतीय उद्योग परिसंघ ने किस बैंक को डी एक्स 2021 पुरस्कार प्रदान किया है? तो किस बैंक को किया है? तो इसका उत्तर है कर्नाटक बैंक को। अगला प्रश्न है, कोविड 19 के विरुद्ध डीएनए वैक्सीन लगाने वाला पहला देश कौन बन गया? तो इसका उत्तर है भारत। याद रखेंगे, भारत जो है कोविड 19 के विरुद्ध डीएनए वैक्सीन लगाने वाला पहला देश बन गया है। अगला प्रश्न है, भारत सरकार ने किस राज्य में तीन स्थानों अर्थात होशंगाबाद, शिवपुरी, बाबई नाम के नाम बदलने की मंजूरी दी है? तो यह किस राज्य का शहर है? तो इसका उत्तर है मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न है 2022 एएफसी महिला एशियाई कप का खिताब किसने जीता है? तो इसका उत्तर है चीन ने। चीन ने 2022 एएफसी महिला एशियाई कप का खिताब जीता है। अगला प्रश्न है 8 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो इसका उत्तर है सुरक्षित इंटरनेट दिवस। अब से याद रखेंगे, प्रतिवर्ष 8 फरवरी को सुरक्षित इंटरनेट दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, भारत के कौन से स्कीयर ने शीतकालीन ओलंपिक के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल की अगुवाई की है? तो किसने किया है? तो इसका उत्तर है मोहम्मद आरिफ खान ने। मोहम्मद आरिफ खान ने भारत की तरफ से स्कीयर ने शीतकालीन ओलंपिक के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल की अगुवाई की है। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने लता मंगेशकर पुरस्कार की घोषणा की है? तो यह जो है मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने किया है। मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने लता मंगेशकर पुरस्कार की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, कहाँ में रथ सप्तमी त्यौहार मनाया गया? कब? 8 फरवरी को। तो 8 फरवरी को रथ सप्तमी त्यौहार आंध्र प्रदेश में मनाया गया है। कहाँ मनाया गया है? आंध्र प्रदेश में। अगला प्रश्न है, किसने मानव तस्करी पर अंकुश लगाने के लिए राष्ट्रव्यापी आहट ऑपरेशन शुरू किया है? तो किसने शुरू किया है? तो इसका उत्तर है आरपीएफ ने। आरपीएफ ने मानव तस्करी पर अंकुश लगाने के लिए राष्ट्रव्यापी आहट ऑपरेशन शुरू किया है। अगला प्रश्न है, किस देश के तेज गेंदबाज सुरंगा लकमल ने संन्यास की घोषणा की है? तो यह जो है श्रीलंका के तेज गेंदबाज हैं जिन्होंने संन्यास की घोषणा की है। अब अगला प्रश्न है, फोर्ब्स की रिपोर्ट के अनुसार एशिया के सबसे धनी व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो एशिया की सबसे धनी व्यक्ति गौतम अडानी बन गए हैं। यह रिपोर्ट किसके द्वारा है? तो यह फोर्ब्स की रिपोर्ट के अनुसार बतलाया गया है। अगला प्रश्न है, भारत प्रेस स्वतंत्रता रिपोर्ट 2021 में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो कौन सा राज्य? तो इसका उत्तर है जम्मू कश्मीर। अगला प्रश्न है, अफ्रीका कप ऑफ नेशन 2021 का खिताब किसने जीता है? तो इसका उत्तर है सेनेगल ने। सेनेगल ने अफ्रीका कप ऑफ नेशन 2021 का खिताब जीता है। अब अगला प्रश्न है, 9 फरवरी 2022 को कंचोत पर्व कहाँ मनाया गया? तो कंचोत पर्व जो है 9 फरवरी को जम्मू कश्मीर में मनाया गया है। कहाँ मनाया गया है? जम्मू कश्मीर में। अगला प्रश्न है, किस राज्य के कैबिनेट द्वारा धर्मांतरण विरोधी विधेयक को मंजूरी दी गई है? तो यह जो है हरियाणा राज्य के कैबिनेट द्वारा मंजूरी दी गई है। अगला प्रश्न है, फाइजर इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो फाइजर इंडिया के नए अध्यक्ष प्रदीप शाह बने हैं। कौन बने हैं? प्रदीप शाह। अगला प्रश्न है, सिंगल विंडो सिस्टम के साथ एकीकृत होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन बन गया है? तो इसका उत्तर है जम्मू कश्मीर।
Jammu Kashmir single window system के साथ एकीकृत होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। अगला प्रश्न है, अफ्रीकी संघ शिखर सम्मेलन 2022 का मेजबान देश कौन बना है? तो इसका उत्तर है इथोपिया। इथोपिया देश जो है अफ्रीकी संघ शिखर सम्मेलन 2022 का मेजबान देश बन गया है। अब अगला प्रश्न है, 10 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो इसका उत्तर है विश्व दलहन दिवस। 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस मनाया गया। अगला प्रश्न है, भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन संयंत्र कहाँ स्थापित होगा? तो यह जो है मध्य प्रदेश में स्थापित होगा। कहाँ स्थापित होगा? मध्य प्रदेश में। अगला प्रश्न है, सोने का दूसरा सबसे बड़ा खरीदार कौन बना है? तो इसका उत्तर है भारतीय रिजर्व बैंक। भारतीय रिजर्व बैंक जो है सोने का दूसरा सबसे बड़ा खरीदार बन गया है। अगला प्रश्न है, अठारहवां स्वर्गीय माधवराव लिमये पुरस्कार किसे मिला है? तो यह जो है नितिन, यहाँ गडकरी होगा, तो नितिन गडकरी को मिला है। अगला प्रश्न है, आईपीएल टीम अहमदाबाद का आधिकारिक नाम क्या रखा गया है? तो इसका उत्तर है गुजरात टाइटंस। गुजरात टाइटंस जो है आईपीएल टीम अहमदाबाद का आधिकारिक नाम है। अगला प्रश्न है, चक्रवात बीसी राय ने किस देश को सबसे अधिक प्रभावित किया है? तो इसका उत्तर है मेडागास्कर को। अगला प्रश्न है, Salesforce global digital skills index 2022 sorry 2020 में कौन शीर्ष पर रहा? तो इसका उत्तर है भारत। अगला प्रश्न है, आरबीआई ने ई रूपी वाउचर की सीमा दस हजार से बढ़ाकर कितनी कर दी? तो इसका उत्तर है एक लाख। तो दस हजार से बढ़ाकर कितनी कर दी? एक लाख। अगला प्रश्न है, कहाँ में विश्व का सबसे बड़ा इग्लू कैफे खोला गया? तो इसका उत्तर है जम्मू कश्मीर में विश्व का सबसे बड़ा इग्लू कैफे खोला गया है। अगला प्रश्न है, ई आई यू के लोकतंत्र सूचकांक 2021 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो इसका उत्तर है नॉर्वे। नॉर्वे जो है ई आई यू के लोकतंत्र सूचकांक 2021 में शीर्ष पर रहा है। अगला प्रश्न है 12 फरवरी को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 12 फरवरी को राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस मनाया गया है। कौन सा दिवस मनाया गया? राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस। अगला प्रश्न है, पुरातात्विक सॉरी पुरातत्वविदों को किस देश में एक प्राचीन रोमन बस्ती मिली है? तो इसका उत्तर है यूके में। यूके में पुरातत्वविदों को एक प्राचीन रोमन बस्ती मिली है। अगला प्रश्न है, किस संस्था ने प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए जीवा कार्यक्रम शुरू किया है? तो किस संस्था ने? तो नाबार्ड ने प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए जीवा कार्यक्रम शुरू किया है। अगला प्रश्न है, किस देश के कोआला को लुप्तप्राय प्रजाति के रूप में नामित किया गया है? तो इसका उत्तर है ऑस्ट्रेलिया। अगला प्रश्न है, किसके द्वारा शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट प्रकाशित की गई है? तो यह जो है प्रथम फाउंडेशन के द्वारा प्रकाशित की गई है। याद रखेंगे, प्रथम फाउंडेशन के द्वारा शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट प्रकाशित की गई है। अगला प्रश्न है, महासागरों को संरक्षित करने के लिए वन ओशन शिखर सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता किसने की? तो इसका उत्तर है फ्रांस ने। फ्रांस ने महासागरों को सुरक्षित करने के लिए वन ओशन शिखर सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता की है। अब अगला प्रश्न है, 13 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो कौन सा दिवस मनाया गया? तो इसका उत्तर है विश्व रेडियो दिवस। 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस मनाया गया। अगला प्रश्न है, नासा के पार्कर सोलर प्रोब ने अंतरिक्ष से किस ग्रह की सतह के चित्र लिए हैं? तो इसका उत्तर है शुक्र ग्रह के।
अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने किस वर्ष तक कृषि क्षेत्र में डीजल को अक्षय ऊर्जा से बदलने का लक्ष्य रखा है? तो इसका उत्तर है 2024 तक। 2024 तक केंद्र सरकार ने कृषि क्षेत्र में डीजल को अक्षय ऊर्जा से बदलने का लक्ष्य रखा है। अगला प्रश्न है, किस अंतरिक्ष एजेंसी ने इनसेट फोर बी उपग्रह को निष्क्रिय कर दिया है? तो किसने? तो इसका उत्तर है इसरो ने। इसरो ने इनसेट फोर बी उपग्रह को निष्क्रिय कर दिया है। अगला प्रश्न है, तेरह फरवरी को कौन सा दिवस मनाया गया? तो याद रखेंगे तेरह फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस मनाया गया है। कौन सा दिवस? अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस। अगला प्रश्न है, भारत में 100 प्रतिशत प्लास्टिक वेस्ट न्यूट्रल कंपनी कौन बनी है? तो इसका उत्तर है डाबर। डाबर कंपनी जो है भारत में 100 प्रतिशत प्लास्टिक वेस्ट न्यूट्रल कंपनी बन गई है। अगला प्रश्न है, मरु उत्सव कहाँ में शुरू हुआ है? तो मरु उत्सव जो है राजस्थान में शुरू हुआ है। कहाँ शुरू हुआ है? राजस्थान में। अगला प्रश्न है, आईसीएआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका उत्तर है देवाशीष मिश्रा। देवाशीष मिश्रा जो है आईसीएआई के नए अध्यक्ष बने हैं। अगला प्रश्न है, 15 फरवरी 2022 को किस दिवस के रूप में मनाया गया? तो 15 फरवरी 2022 को अंतर्राष्ट्रीय चाइल्डहुड कैंसर दिवस के रूप में मनाया गया। अगला प्रश्न है, पैसा बाजार और किस बैंक ने पैसा ऑन डिमांड क्रेडिट कार्ड की पेशकश के लिए समझौता किया है? तो किस बैंक ने? तो इसका उत्तर है आरबीएल बैंक ने। पैसा बाजार और आरबीएल बैंक ने पैसा ऑन डिमांड क्रेडिट कार्ड की पेशकश के लिए समझौता किया है। अगला प्रश्न है, सौभाग्य योजना सौर विद्युतीकरण योजना में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? तो इसका उत्तर है राजस्थान।
अब अगला प्रश्न है, नागरिक हवाई क्षेत्र में ड्रोन उड़ाने की अनुमति देने वाला पहला देश कौन बना है? तो इसका उत्तर है इजराइल। इजराइल जो है दुनिया का पहला देश बन गया जिसने नागरिक हवाई क्षेत्र में ड्रोन उड़ाने की अनुमति दे दी है। अगला प्रश्न है, किसने सफलतापूर्वक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह ई ओ एस फोर का प्रक्षेपण किया है? तो इसका उत्तर है इसरो ने। अगला प्रश्न है, किस देश के प्रधानमंत्री ने पहली बार आपातकालीन अधिनियम लागू किया है? तो किस देश के प्रधानमंत्री ने? तो इसका उत्तर है कनाडा के प्रधानमंत्री ने। अगला प्रश्न है 16 फरवरी 2022 को तुर्की ने अपना नया नाम क्या रखा है? तो इसका उत्तर है तुर्कीये। क्या नाम रखा है तुर्की ने? तो अपना नया नाम रखा है तुर्कीये। अगला प्रश्न है, पंद्रहवा सीईसी महिला आइस हॉकी चैंपियनशिप 2022 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो इसका उत्तर है खारू टीम ने। खारू टीम ने पंद्रहवा सीईसी महिला आइस हॉकी चैंपियनशिप 2022 का खिताब जीता है। अगला प्रश्न है, जनवरी 2022 के लिए ICC player of the month किसे चुना गया? तो इसका उत्तर है पुरुष में कीगन पीटरसन को और महिला में हीथर नाइट को। अगला प्रश्न है, किस भारतीय कंपनी ने सेमीकंडक्टर निर्माण के लिए ताइवान की कंपनी के साथ समझौता किया है? तो इसका उत्तर है वेदांता ने। वेदांता ने सेमीकंडक्टर निर्माण के लिए ताइवान की कंपनी के साथ समझौता किया है। अगला प्रश्न है, कहाँ में मेदाराम जतारा महोत्सव मनाया गया? कब मनाया गया? 16 फरवरी को। तो यह जो है तेलंगाना में मनाया गया है। अगला प्रश्न है, विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने की है? तो इसका उत्तर है भारत ने। विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन की मेजबानी भारत ने की है। अगला प्रश्न है, किसने विकलांग व्यक्तियों के लिए कुशयोम योजना शुरू की है? तो इसका उत्तर है लद्दाख ने। किसने? लद्दाख ने।
अगला प्रश्न है, किसने तंबाकू छोड़ो ऐप लॉन्च किया है? तो इसका उत्तर है डब्ल्यू एच ओ ने। डब्ल्यू एच ओ ने तंबाकू छोड़ो ऐप लॉन्च किया है। अगला प्रश्न है, दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी संयंत्र कहाँ बनेगा? तो दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी संयंत्र जो है मध्य प्रदेश में बनेगा। कहाँ बनेगा? मध्य प्रदेश में। अगला प्रश्न है, स्मार्ट कार्ड शस्त्र लाइसेंस पेश करने वाली देश की पहली पुलिस कौन सी बनी है? तो इसका उत्तर है दिल्ली पुलिस। दिल्ली पुलिस जो है स्मार्ट कार्ड शस्त्र लाइसेंस पेश करने वाली देश की पहली पुलिस बन गई है। अगला प्रश्न है, deputy chief of army staff कौन बने हैं? तो इसका उत्तर है चन्नीरा पोनप्पा। चन्नीरा पोनप्पा जो है deputy chief of army staff बन गए हैं। अगला प्रश्न है, किसने वेस्ट टू वेल्थ क्रिएशन कार्यक्रम शुरू किया है? तो इसका उत्तर है सिडबी ने। अगला प्रश्न है, किस देश ने सोलोमन द्वीप पर अपना दूतावास खोलने की बात कही है? तो किस देश ने कही है? तो इसका उत्तर है अमेरिका ने। अमेरिका ने सोलोमन द्वीप पर अपना दूतावास खोलने की बात कही है। अगला प्रश्न है, भुगतान प्लेटफॉर्म के रूप में भारत के यूपीआई सिस्टम को अपनाने वाला पहला विदेशी देश कौन बन गया है? तो इसका उत्तर है नेपाल। नेपाल जो है भुगतान प्लेटफॉर्म के रूप में भारत के यूपीआई सिस्टम को अपनाने वाला पहला विदेशी देश बन गया है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका उत्तर है जी अशोक कुमार को। जी अशोक कुमार को भारत का पहला राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, किसे एसबीआई बोर्ड के निर्देशक के रूप में नामित किया गया है? तो इसका उत्तर है संजय मल्होत्रा को। संजय मल्होत्रा को एसबीआई बोर्ड के निर्देशक के रूप में नामित किया गया है। अगला प्रश्न है, 19 फरवरी को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 19 फरवरी को इस बार सातवां मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस मनाया गया। कौन सा दिवस?
मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस। अगला प्रश्न है, नवीनतम व्यापार सौदे के तहत भारत किस देश में पहले आईआईटी की स्थापना करेगा? तो इसका उत्तर है यूएई में। भारत जो है यूएई में नवीनतम व्यापार सौदे के तहत पहले आईआईटी की स्थापना करेगा। अगला प्रश्न है, डब्ल्यूएचओ की घोषणा के अनुसार कितने अफ्रीकी देशों को एमआरएनए तकनीक दी गई है? तो कितने देशों को? तो कुल छह देशों को। अगला प्रश्न है, किस बैंक ने जैमिनी भगवती को अतिरिक्त निर्देशक के रूप में नियुक्त किया है? तो किस बैंक ने? तो इसका उत्तर है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने जैमिनी भगवती को अतिरिक्त निर्देशक के रूप में नियुक्त किया है। अगला प्रश्न है, आर्थिक विकास संस्थान के नए निर्देशक कौन बने हैं? तो इसका उत्तर है चेतन घाटे। चेतन घाटे जो है आर्थिक विकास संस्थान के नए निर्देशक बन गए हैं। अगला प्रश्न है, कैरियर काउंसलिंग वर्कशॉप परामर्श 2022 का शुभारंभ कहाँ हुआ? तो यह जो है बीकानेर में हुआ है। कहाँ हुआ है? बीकानेर में। अगला प्रश्न है, 19 फरवरी 2022 को महाराष्ट्र के नए डीजीपी कौन बने हैं? तो इसका उत्तर है रजनीश सेठ। रजनीश सेठ जो हैं महाराष्ट्र के नए डीजीपी बन गए हैं। अगला प्रश्न है, ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का परीक्षण कहाँ किया गया? तो इसका उत्तर है विशाखापट्टनम में। सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस का परीक्षण विशाखापट्टनम में किया गया है। अगला प्रश्न है, रणजी ट्रॉफी 2022 में तीसरा शतक, अर्थ यहाँ तीसरा होगा, तो तीसरा शतक लगाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो इसका उत्तर है साकिबुल गनी। साकिबुल गनी जो है रणजी ट्रॉफी 2022 में तीसरा शतक लगाने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। अगला प्रश्न है, सूचनानुसार 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के सत्र की मेजबानी कौन करेगा? तो इसका उत्तर है मुंबई। अगला प्रश्न है, 20 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 20 फरवरी 2022 को विश्व सामाजिक न्याय दिवस मनाया गया है। कौन सा दिवस? विश्व सामाजिक न्याय दिवस। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने नई जैव प्रौद्योगिकी नीति का अनावरण किया है? तो किस राज्य सरकार ने? तो गुजरात राज्य सरकार ने नई जैव प्रौद्योगिकी नीति का अनावरण किया है। अगला प्रश्न है, मेटावर्स में प्रवेश करने वाला पहला बैंक कौन बन गया? तो इसका उत्तर है JP Morgan bank. JP Morgan bank जो है मेटावर्स में प्रवेश करने वाला पहला बैंक बन गया है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा में एशिया के सबसे बड़े गोवर्धन प्लांट का लोकार्पण किया है? तो इसका उत्तर है इंदौर में। प्रधानमंत्री मोदी ने इंदौर में एशिया के सबसे बड़े गोवर्धन प्लांट का लोकार्पण किया है। अगला प्रश्न है, किसे business standard banker of the year 2020-21 चुना गया? तो किसे चुना गया? तो इसका उत्तर है संदीप बख्शी को। अगला प्रश्न है, क्वाड समूह के विदेश मंत्रियों की चौथी बैठक कहाँ आयोजित हुई है? तो इसका उत्तर है ऑस्ट्रेलिया में। क्वाड समूह के विदेश मंत्रियों की चौथी बैठक जो है ऑस्ट्रेलिया में आयोजित हुई है। अगला प्रश्न है, आंध्र प्रदेश लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका उत्तर है गौतम सवांग। गौतम सवांग जो है आंध्र प्रदेश लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष बन गए हैं। अगला प्रश्न है, किस देश की महिला एचआईवी से ठीक होने वाली विश्व की पहली महिला बनी है? तो इसका उत्तर है अमेरिका की। अब अगला प्रश्न है, किस राज्य ने अपना स्थापना दिवस 20 फरवरी को मनाया है? तो इसका उत्तर है मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश राज्य ने 20 फरवरी को अपना स्थापना दिवस मनाया है। अगला प्रश्न है U R J A awards के पांचवें संस्करण में business leader of the year 2022 का पुरस्कार किसे मिला है? तो इसका उत्तर है योहन पूनावाला को। योहन पूनावाला को U R J A awards के पांचवें संस्करण में business leader of the year 2022 का पुरस्कार मिला है। अगला प्रश्न है, 21 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो इसका उत्तर है अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस। अगला प्रश्न है, आईसीसी टी ट्वेंटी टीम रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? तो इसका उत्तर है भारत। भारत जो है ICC T twenty team ranking में शीर्ष पर पहुंच गया है। अगला प्रश्न है, जारी हुरुन इंडिया वेल्थ रिपोर्ट के अनुसार 2021 में भारत के करोड़पति परिवारों में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो इसका उत्तर है 11 प्रतिशत की। अर्थात अब जो है 2021 से भारत में 11 प्रतिशत करोड़पति परिवार की संख्या बढ़ गई है। अगला प्रश्न है, Dada Saheb Phalke international film festival 2022 में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है? तो इसका उत्तर है शेरशाह फिल्म को। शेरशाह मूवी को Dada Saheb Phalke international film festival 2022 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है। अगला प्रश्न है, किसे पोलियो उन्मूलन के प्रयासों के लिए हिलाल ए पाकिस्तान सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो किसे सम्मानित किया गया? तो बिल गेट्स को। बिल गेट्स को पोलियो उन्मूलन के प्रयासों के लिए हिलाल ए पाकिस्तान सम्मान से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, फ्रांस ने 9 साल बाद किस देश से सैन्य वापसी की घोषणा की है? तो इसका उत्तर है माली देश से। फ्रांस ने 9 साल बाद माली देश से सैन्य वापसी की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, किसने किसान मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो इसका उत्तर है आईआईटी रुड़की ने। आईआईटी रुड़की ने किसान मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। अगला प्रश्न है, वयस्कों की शिक्षा के लिए न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम को किसने शुरू किया है? तो इसका उत्तर है शिक्षा मंत्रालय ने। शिक्षा मंत्रालय ने वयस्कों की शिक्षा के लिए न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम को शुरू किया है। अगला प्रश्न है, 22 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो इसका उत्तर है विश्व चिंतन दिवस।
अगला प्रश्न है, एनबीए मान्यता प्राप्त करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय कौन बन गया है? तो इसका उत्तर है चंडीगढ़ विश्वविद्यालय। चंडीगढ़ विश्वविद्यालय जो है एनबीए मान्यता प्राप्त करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय बन गया है। अगला प्रश्न है, मत्स्य पालन सम्मेलन में कार्य की पुष्टि करने वाला सातवां देश कौन बना? तो इसका उत्तर है केन्या। अगला प्रश्न है, संपन्न बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 में किसने सर्वाधिक पदक हासिल किया है? तो इसका उत्तर है नॉर्वे ने। नॉर्वे ने संपन्न बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 में सर्वाधिक पदक हासिल किया है। अगला प्रश्न है, भारतीय रेलवे कहाँ देश का पहला केबल रेल ब्रिज बना रहा है? तो यह जो है जम्मू कश्मीर में बनाया जा रहा है। अगला प्रश्न है, किस मंत्रालय ने मेरी पॉलिसी मेरा हाथ, कौन सा मेरी पॉलिसी मेरा हाथ अभियान शुरू किया है? तो किस मंत्रालय ने? तो इसका उत्तर है कृषि मंत्रालय ने। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश को कहाँ में पहला जैव विविधता पार्क मिला है? तो इसका उत्तर है मंडी में। अगला प्रश्न है, किस देश ने नौसेना वायु रक्षा प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो इसका उत्तर है इजराइल ने। इजराइल ने नौसेना वायु रक्षा सॉरी प्रणाली की सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। अगला प्रश्न है, होंडा कार्स इंडिया के नए अध्यक्ष और सीईओ कौन बने हैं? तो इसका उत्तर है ताकुया त्सुमुरा। कौन बने हैं? ताकुया त्सुमुरा। अगला प्रश्न है, हाइड्रोजन ईंधन सेल के लिए अडानी समूह ने किस देश के बल्लार्ड पावर सिस्टम के साथ समझौता किया है? तो इसका उत्तर है कनाडा देश के। अगला प्रश्न है, आईओसी एथलीट आयोग ने किसे अध्यक्ष के रूप में फिर से चुना है? तो इसका उत्तर है एम्मा टेरहो को। किसे? एम्मा टेरहो को। अगला प्रश्न है, किस महिला क्रिकेटर ने सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की है? तो इसका उत्तर है वी आर वनीता ने। वी आर वनीता ने महिला क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, किस देश ने अपनी पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन लॉन्च की है? तो इसका उत्तर है जापान ने। अगला प्रश्न है, कहाँ बनी डॉक्यूमेंट्री बिफोर I dry को जर्मनी में अवार्ड मिला है? तो इसका उत्तर है हरियाणा। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद के पूर्णकालिक सदस्य कौन बने हैं? तो इसका उत्तर है संजीव सान्याल। संजीव सान्याल जो है प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद के पूर्णकालीन सदस्य बने हैं। अगला प्रश्न है, किस राज्य के स्टार्टअप मिशन ने गूगल के साथ समझौता किया? तो इसका उत्तर है केरल राज्य के स्टार्टअप मिशन ने। अगला प्रश्न है, भारत और किस देश ने नीली अर्थव्यवस्था की रोड मैप पर हस्ताक्षर किया है? तो इसका उत्तर है भारत और फ्रांस ने। अगला प्रश्न है, तेईस फरवरी 2022 को किस देश ने यूक्रेन को तीन हिस्सों में बांटा? तो इसका उत्तर है रूस ने। रूस ने 23 फरवरी 2022 को यूक्रेन को तीन हिस्सों में बांटा है। अगला प्रश्न है, तेईस फरवरी 2022 को आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड के निर्देशक के रूप में किसे नामित किया गया है? तो इसका उत्तर है संजय मल्होत्रा को। संजय मल्होत्रा को आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड के निर्देशक के रूप में नामित किया गया है। अगला प्रश्न है, किस देश के कार्लोस अल्काराज सबसे कम उम्र के एटीपी 500 विजेता बने हैं? तो इसका उत्तर है स्पेन। अगला प्रश्न है, नदियों में night navigation mobile app launch करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो इसका उत्तर है असम। असम राज्य जो है नदियों में night navigation mobile app launch करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय रबर अध्ययन समूह के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका उत्तर है के एन राघवन। के एन राघवन जो है अंतर्राष्ट्रीय रबर अध्ययन समूह के नए अध्यक्ष बन गए हैं। अगला प्रश्न है 24 फरवरी 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 24 फरवरी 2022 को केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस मनाया गया है।
अब अगला प्रश्न है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की नई ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो इसका उत्तर है तनिष्का कोटिया तथा रिधिका कोटिया। कौन बनी है? तनिष्का कोटिया तथा रिधिका कोटिया। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने बजट में पुरानी पेंशन योजना बहाल करने की घोषणा की है? तो इसका उत्तर है राज्य सर सॉरी राजस्थान सरकार ने। अगला प्रश्न है, भारत में अपने पहले साइबर सुरक्षा केंद्र की शुरुआत करेगा कौन? तो इसका उत्तर है आईबीएम। आईबीएम जो है भारत में अपने पहले साइबर सुरक्षा केंद्र की शुरुआत करेगा। अगला प्रश्न है, दूसरे बांग्लादेश फिल्म महोत्सव का उद्घाटन कहाँ हुआ? तो इसका उत्तर है अगरतला में। अगरतला में दूसरे बांग्लादेश फिल्म महोत्सव का उद्घाटन किया गया है। अगला प्रश्न है, आईआईटी रुड़की ने कहाँ में किसान मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो इसका उत्तर है उत्तराखंड में। आईआईटी रुड़की ने उत्तराखंड में किसान मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। अगला प्रश्न है, किस देश ने सी डोम नामक नई नौसेना वायु रक्षा प्रणाली की सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो इसका उत्तर है इजराइल ने। अगला प्रश्न है, किस राज्य का चंबा जिला देश का सौवां हर घर जल जिला बन गया है? तो इसका उत्तर है हिमाचल प्रदेश। अगला प्रश्न है, जेट एयरवेज ने किस देश की एयरलाइंस के पूर्व सीईओ विपुला गुनातिलेका को नए सीएफओ नियुक्त किया है? तो इसका उत्तर है श्रीलंका। अगला प्रश्न है, आईडीबीआई बैंक के सीईओ कौन बने हैं? तो इसका उत्तर है राकेश शर्मा। राकेश शर्मा जो है आईडीबीआई बैंक के सीईओ बने हैं। अगला प्रश्न है, महिला क्रिकेटर 26 बॉल में 50 रन बनाने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन बन गई है? तो इसका उत्तर है ऋचा घोष। अगला प्रश्न है, भारत सरकार ने कहा में जन भागीदारी अधिकारिता पोर्टल लॉन्च किया है? तो यह जो है जम्मू कश्मीर में लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है, आइडिया इंडिया ने किसे महिला सॉरी किसे पहली महिला सीईओ नियुक्त किया है? तो इसका उत्तर है सुजैन पुलवर को। किसे? सुजैन पुलवर को। अगला प्रश्न है, किस देश के राष्ट्रपति गीतानस नौसेदा ने देश में आपातकाल की घोषणा की है? तो इसका उत्तर है लिथुआनिया ने। अगला प्रश्न है, शतरंज टूर्नामेंट विश्व के नंबर वन खिलाड़ी मैग्नस कार्लसन को हराने वाले पहले सबसे युवा भारतीय कौन बने? तो इसका उत्तर है आर प्रज्ञानंद। आर प्रज्ञानंद जो है शतरंज टूर्नामेंट विश्व के नंबर वन खिलाड़ी मैग्नस कार्लसन को हराने वाले पहले सबसे युवा भारतीय बन गए हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय नौसेना का बहुपक्षीय अभ्यास मिलन 2022 कहाँ में शुरू हुआ? तो यह जो है विशाखापट्टनम में शुरू हुआ है। अगला प्रश्न है, सरकार ने अपने डिजिटल मिशन के तहत किस केंद्र शासित प्रदेश में जन भागीदारी एम्पावरमेंट पोर्टल शुरू की है? तो इसका उत्तर है जम्मू कश्मीर में। अगला प्रश्न है, चर्चा में रही पुस्तक द ग्रेट टेक गेम को किसने लिखा है? तो इसका उत्तर है अनिरुद्ध सूरी ने। द ग्रेट टेक गेम को अनिरुद्ध सूरी ने लिखा है। अगला प्रश्न है, किस राज्य की कैबिनेट ने ई कचरे से निपटने के लिए देश के पहले ई वेस्ट इको पार्क को मंजूरी दी है? तो इसका उत्तर है दिल्ली ने। अगला प्रश्न है, रामानुजम पुरस्कार किसे दिया गया? तो रामानुजम पुरस्कार जो है नीना गुप्ता को दिया गया है। अगला प्रश्न है, किस राज्य ने समुद्री जीवों के संरक्षण के लिए मरीन एलिट फोर्स का गठन किया है? तो इसका उत्तर है तमिलनाडु राज्य ने। अगला प्रश्न है, किस देश ने पहले पादप आधारित कोविड 19 वैक्सीन को प्रमाणित किया है? तो इसका उत्तर है कनाडा ने। किसने? कनाडा ने। अगला प्रश्न है, एच यू एल ने किसे अपना गैर कार्यकारी अध्यक्ष बनाया है? तो इसका उत्तर है नितिन परांजल, सॉरी, नितिन परांजय ने, सॉरी, नितिन परांजय को। अगला प्रश्न है, किसने महात्मा गांधी नरेगा के लिए लोकपाल ऐप लॉन्च किया है? तो इसका उत्तर है गिरिराज सिंह ने। गिरिराज सिंह ने महात्मा गांधी नरेगा के लिए लोकपाल ऐप लॉन्च किया है। अगला प्रश्न है, भारतीय मंदिर वास्तुकला देवयातनम पर एक सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो यह जो है कर्नाटक में किया गया है। अगला प्रश्न है, टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो इसका उत्तर है रोहित शर्मा। रोहित शर्मा जो है टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। अगला प्रश्न है, किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री हेमानंद बिस्वाल का बेरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो इसका उत्तर है ओडिशा के पूर्व मुख्यमंत्री के। अगला प्रश्न है, भारत का पहला अल्कोहल म्यूजियम कहाँ में स्थापित किया जाएगा? तो भारत का पहला अल्कोहल म्यूजियम जो है गोवा में स्थापित किया जाएगा। अगला प्रश्न है, किसने वंदे भारत के लिए एक सिग्नेचर ट्यून जारी किया है? तो इसका उत्तर है संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने। मीनाक्षी लेखी ने वंदे भारतम के लिए एक सिग्नेचर ट्यून जारी किया है। अगला प्रश्न है, भारतीय नौसेना का बहुपक्षीय अभ्यास मिलन 2022 कहाँ में शुरू हुआ? तो यह जो है विशाखापट्टनम के भाग के शहर में शुरू हुआ है। अगला प्रश्न है, मीराबाई चानू ने सिंगापुर वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल में कौन सा पदक जीता? तो स्वर्ण पदक। मीराबाई चानू ने सिंगापुर वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल में स्वर्ण पदक जीता है। अगला प्रश्न है, किन दो देशों के बीच धर्म गार्डियन 2022 सैन्य अभ्यास बेलगाम कर्नाटक में शुरू हुआ? तो यह जो है भारत और जापान का सैन्य अभ्यास है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? तो इसका उत्तर है तैतालीसवें स्थान पर। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत जो है तैतालीसवें स्थान पर है। अगला प्रश्न है, 28 फरवरी 2022 को किस विषय के साथ राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया गया? तो इसका उत्तर है integrated approach in science and technology for a sustainable future. तो यह था फरवरी माह के सभी current affairs. तो आशा करता हूँ आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।